हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Honda की NX 125 के बारे में। मैं आप लोगों को कंप्लीट डिटेल से जानकारी दूंगा। जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, वो चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकॉन दबाना ना भूले ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इसके लुक के बारे में। तो इसका डिज़ाइन मॉडर्न और स्पोर्टियर देखने मिलेगा। इसमें दोस्तों डुअल एलईडी हेडलैम्प और सिंगल पीस सीट मिलेगी। इसके साथ ही इसमें Dio 125 के समान बॉडी वर्क में शार्प कट और क्रीज देखने के लिए मिलेगा। अब Features की बात करें तो दोस्तों इस scooter में यूएसबी चार्जिंग पोर्ट, दो छोटे फ्रंट माउंटेड स्टोरेज कंपार्टमेंट और एक पूरी तरह से digital LCD instrument console, LED headlights, tail lights और इंडिकेटर जैसे Features देखने को मिल जाएंगे। और दोस्तों कंपनी इस scooter को छह कलर ऑप्शन के साथ ला सकती है। अब बात करें इसके Engine के बारे में तो दोस्तों Honda NX 125 में आपको 125cc single-cylinder engine देखने के लिए मिल सकता है, जो 8.7 bhp का अधिकतम पावर आउटपुट और 9.7 नैनोमीटर का पीक टॉर्क जनरेट करेगा। वहीं इसमें आपको telescopic front forks और सिंगल rear spring देखने के लिए मिल सकता है। ब्रेक्स के बारे बात करें तो आपको इसका स्टॉपिंग पावर front disc और rear drum brake दिया जा सकता है। दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि कंपनी की ओर से अभी तक इस scooter के लॉन्चिंग की कोई आधिकारिक दौर से जानकारी नहीं मिली है। आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में अपना ओपिनियन जरूर बताएगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching. अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।